बिल्कुल चर्चा करनी चाहिए आज तक एक या दो महीने होने को आए हैं इतनी जादी हिंसा हुई है और अभी तक बोले नहीं है तो जरूर बोलना चाहिए बिल्कुल ठीक है महीलाओ की सुरक्षा सरकारों का काम होता है बिल्कुल सुरक्षत होनी चाहिए लेकिन मनीपूर में जो हुआ जरूर उसके उपर चर्चा और उसके उपर जवाब देए तो सरकार को होना ही पहेगा देखे कल भी औल पार्टी मीटिंग में स्पीकर की मीटिंग में मेरा सबसे पहला यही आगरे था कि क्रिपया हात बांद के बेंती है कि सरकार सेशन को चलने दे पहली बारी पिछले सेशन में देखने को मिला कि सत्ताधारी पार्टी ही सेशन चलने नहीं दे रही थी और पूरा सेशन पहले दिन से वाश आउट हुआ और आज भी यही था क्योंकि कई बहुत गंभीर मुद्दे हैं मनीपूर एक बहुत ही गंभीर मुद्दा है लेकिन उसके उपर जवाब देए पार्लिमंट के अंदर होना बहुत ज़रूरी है तो इसलिए यह आग रहे था कि यह सेशन चले अब हमारे नौथ इंडिया में हमारे पंजाब में फ्लड्स का इतना बड़ा इशू है बिचारे किसान की सारी आमदन खतम हो गई है और स्टेट सरकार को परवाई नहीं है बैंगलोर में बैठे हैं अपनी अगले साल की अलाइंस की त्यारी कर रहे हैं और लोगों को अपने हाल में चुड़ा है तो बहुत इंपोर्टेंट मुद्दे हैं जो यहां पर उठाने वाले हैं लेकिन अनफॉचनेटली यह जो रूलिंग पार्टी है और उपोजिशन पार्टी है इन्होंने शेयर डिसाइड कर लिया कि 2024 तक कोई सेशन चलेगा नहीं और लोगों के पैसे सिर्फ बरबाद कर हैं तो फिर जिनों ने जो जन दी है उसको अक्सेप्ट करिए और मुदा सेटल हो जाएगा एक्सेप्ट करिए और आप अपना जवाब दीजिए और लोगों को उसका जवाब देने दिए लेने दीजिए सेटल हो जाएगा सब बोलने से क्या है इतनी जादी हिंसा हुई है और अभी तक बोले नहीं है तो जरूर बोलना चाहिए जरूर उसके ऊपर चर्चा और उसके ऊपर जवाब देगी तो सरकार को होना ही पहेगा अभी प्योट चोटीज व्यूट जादीजिस एन देप्ट इंट फूटेज इंट इस फूलो फिर उड्ड सॉट्ट तो चूल्डं चाल लो है जास्यूट कर चांदमें कर दो धित्स